नमस्कार, आप live bihar देख रहे हैं। मैं हूँ राजमोहन तिवारी। बिहार की राजनीति भले ही गठबंधनों के स्वभाव के वजह से बदलती हमेशा नजर आए, लेकिन अब आप ये यकीन मान लीजिए कि बिहार की जनता, खासकर जो युवा है, वो अब पुराने चेहरों को देखना पसंद नहीं कर रहा है। पिछले साल पंचायत के चुनावों में भी हमने ये देखा कि किस प्रकार से पुराने जो जनप्रतिनिधि थे वो लगभग 80 से 90 प्रतिशत चुनाव हार गए, यानी कि 80 से 90 प्रतिशत सीटों पर नए चेहरे चुनाव जीत कर आए और उसमें भी खासकर युवा चेहरे। लेकिन अब नगर निकाय का चुनाव भी बिहार में चल रहा है। दो चरणों का ये चुनाव अभी होना है, जिसमें प्रथम चरण का चुनाव संपन्न भी हो गया और पिछले दिन उसके परिणाम भी आ गए। और ये परिणाम भी पंचायत चुनावों के मद्देनजर एकदम बिल, अ, कहिए कि समानांतर नजर आ रहे हैं, यानी कि 80 से 90 प्रतिशत पुराने चेहरे इस बार के चुनाव में भी मात खा गए हैं और उतने ही नए चेहरे चुनाव जीत कर अब जनप्रतिनिधि के तौर पर काम करेंगे, खासकर युवा चेहरे देखने को मिल रहे हैं। आपको बताएँ कि 18 दिसंबर को नगर निकाय को लेकर नगर परिषद और नगर पंचायत के 156 जगहों पर ये चुनाव कराए गए थे और इन तमाम चुनावों का परिणाम पिछले दिन आया और इस परिणाम ने यह बताया कि बिहार की राजनीति को बिहार के युवा अब बदल रहे हैं, यानी कि अब सूरमा और बड़े-बड़े धुरंधर के नाम पर चुनाव जीतना आसान नहीं होगा। परिवारवाद का विरोधी बनता जा रहा है बिहार का युवा और जो भी बड़े-बड़े धुरंधर नेताओं ने अपने परिवार के सदस्यों को इस बार के नगर निकाय चुनाव में खड़ा किया था, उन्हें मुंह की खानी पड़ी है, यानी कि वो चुनाव हार गए हैं। बड़े-बड़े धुरंधरों का नाम भी हम आपको बताने जा रहे हैं। आपको बता देते हैं एक बार फिर से कि 156 नगर निकायों में मुख्य पार्षद, उप मुख्य पार्षद और वार्ड पार्षदों के लिए 18 दिसंबर को चुनाव कराए गए थे, जिसका परिणाम पिछले दिन मंगलवार को आया। अब बात करते हैं उलटफेर के जो शिकार हुए हैं, यानी कि धुरंधर जो बड़े कद्दावर नेता हैं, कोई मंत्री है, कोई सांसद है, कोई पूर्व मंत्री है, कोई विधायक है, इन तमाम परिवार वालों का जो हश्र है वो क्या हुआ है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मुजफ्फरपुर से एमपी अजय निषाद की।
आपको मालूम है जब से बोचहा का चुनाव हुआ, उपचुनाव, उसके बाद से ही अजय निषाद काफी ज्यादा चर्चा में रहे, मुकेश सहनी से सीधी टक्कर ले ली। इस बार उनकी पत्नी जो हैं वो चुनाव लड़ रही थी हाजीपुर से पार्षद पद के लिए, और आपको बताएं कि उन्हें उनकी चचेरी बहू ज्योत्सना कुमारी, जो कि पहली बार चुनावी मैदान में थी, उन्होंने तिरपन वोटों से हरा दिया। अजय निषाद की पत्नी रमा निषाद के बारे में बताएं कि वो पहले भी हाजीपुर नगर परिषद की पूर्व सभापति भी रह चुकी हैं, लेकिन इन्हें भी चुनाव में मात खानी पड़ी, यानी कि हार का सामना करना पड़ा। इसके बाद बात करते हैं हाजीपुर के ही सभापति पद के लिए दावेदारी कर रही पूर्व मंत्री दसई चौधरी की पत्नी गणपति देवी की, वो भी चुनाव हार गई। इसके अलावा आरजेडी कोटे से राज्य के मंत्री हैं, श्रम संसाधन मंत्री और गरखा से विधायक हैं आरजेडी के सुरेंद्र राम, उनकी मां कलावती देवी भी सारण के दिघवारा नगर पंचायत के वार्ड नंबर सात से चुनाव हार गईं। उन्हें मुनेश्वर पासवान ने एक सौ उनचालीस वोटों से हराया। और इसके अलावा आपको ये भी बता दें कि सुरेंद्र राम जो कि मंत्री हैं, उन्हीं के परिवार से मुख्य पार्षद का चुनाव लड़ रही राजनंदिनी जी को भी चुनाव में हार का सामना करना पड़ा है। बगहा नगर परिषद चुनाव में जेडीयू एमएलसी भीष्म सहनी, जो कि जिलाध्यक्ष भी हैं, उनकी पुत्रवधू रिंकी देवी सभापति का चुनाव लड़ रही थी और उनको भी चुनाव में शिकस्त मिली। इसके अलावा भीष्म सहनी की पत्नी गोदावरी देवी, जो कि वार्ड पार्षद का चुनाव लड़ रही थी, उनको भी शिकस्त झेलनी पड़ी। इसके अलावा मोहनिया से आरजेडी की विधायक है संगीता देवी, इनकी मां कुंती देवी भभुआ नगर परिषद वार्ड संख्या चौदह में चुनाव लड़ रही थी और इनको सिर्फ उनतीस वोट मिले और ये सातवें नंबर पर रही। इसके अलावा त्रिवेणीगंज में पूर्व विधायक अमला देवी मुख्य पार्षद का चुनाव हार गईं। लगभग जगहों पर नए चेहरे देखने को मिले हैं। हालांकि कई जगह सिक्के उछालकर और लॉटरी सिस्टम के जरिए भी चुनाव परिणाम घोषित करने पड़े, क्योंकि सभी को बराबर बराबर वोट मिले थे। लेकिन सबसे ज्यादा सवाल जो है ये खड़ा हो रहा था कि अपने परिवार के सदस्यों को स्थानीय निकाय चुनाव में लड़ाकर हर जगह अपना दमखम जो बढ़ाने की जो बड़े बड़े कद्दावर नेता हैं वो कोशिश कर रहे थे, उन्हें मात खानी पड़ी है। पंचायत चुनावों में भी देखा हमने कि बड़े बड़े सुरमा और धुरंधरों का परिवार जो है वो हार गया था। नए नए चेहरे हमने देखे, खासकर युवा चेहरे।
और अब नगर निकाय का जो प्रथम चरण का परिणाम है वो भी ये साबित करता है कि अब जो बिहार की जनता है और खासकर जो नई पीढ़ी अब वोट देने जा रही है, वो किसी के नाम पर और किसी के कद पर वोट नहीं देगी। वो पुराने चेहरों पर भरोसा नहीं करती है, क्योंकि वो मानती है कि बिहार की जो दुर्दशा है उसके कारण जो है वो यही पुराने चेहरे हैं। और अब वो जो है अपना वोट बहुत ज़्यादा जांच परख कर गिराती है। वो अब जो पढ़े लिखे युवा हैं उनको चुनना ज़्यादा पसंद करती है, जिनकी बातों से ऐसा लगता है कि ये विकास करेंगे उनको चुनना ज़्यादा पसंद करती है। स्थानीय निकाय चुनावों में तो ये अब हम देख रहे हैं, लेकिन अब देखना होगा कि क्या जो विधानसभा और लोकसभा के चुनाव होंगे उसमें भी ये चीज़ें देखने को मिलेंगी क्या। देखिए, स्थानीय निकाय में खर्चा कम होता है, उतना नहीं है, तो आम जो एक युवा है, जो पढ़े लिखे लोग हैं, वो भी चुनाव लड़ लेते हैं और इसमें जो है पार्टी पॉलिटिक्स नहीं होती है, तो कहीं ना कहीं ये जो फायदा है वो अच्छे उम्मीदवारों को मिलता है। लेकिन जब विधानसभा और लोकसभा की बात आती है, इसमें बहुत कुछ बदल जाता है, क्योंकि एक तो पार्टी पॉलिटिक्स, हर कोई जानता है कि टिकट पाना है तो करोड़ों रुपए पार्टी फंड में देनी पड़ती है, और इसलिए जो अच्छे अच्छे चेहरे हैं वो उम्मीदवारी से दूर हो जाते हैं। इसका खमियाजा जो है वो जनता को भुगतना पड़ता है और जो विकल्प मौजूद हैं उसी में से चुनना पड़ता है। बिहार में इस बार नगर निकाय का चुनाव जो है वो प्रत्यक्ष तौर पर जनता कर रही थी। पहली बार ऐसा मौका था जब सभापति, उपसभापति, मुख्य पार्षद, उप मुख्य पार्षद से लेकर वार्ड पार्षद, हर किसी को इस बार जनता चुन रही थी और ये बड़ा आ, कारण बना है इस बार बड़े बड़े धुरंधरों के हारने का, क्योंकि पहले तो पैसे के बल पर ये आसानी से चुनाव जीत जाते थे सभापति, उपसभापति, मुख्य पार्षद, उप मुख्य पार्षद का, लेकिन अब जनता का वोट चाहिए। तो ये दिख रहा है कि जनता जागरूक हो चुकी है वोट देने के लिए, वो अच्छे विकल्प की तलाश में है। विधानसभा और लोकसभा में भी अगर पैसे की उगाही पार्टियां ना करें और अच्छे विकल्प को जनता के सामने रखें तो निश्चित तौर पर यह उम्मीद है कि जनता जो जागरूक अब हुई है, खासकर बिहार की जो नई पीढ़ी है, वो अच्छे उम्मीदवारों को वोट जरूर देगी। अब देखिए, बिहार की राजनीति को ये नई पीढ़ी अब बदलते नजर आ रही है। स्थानीय निकाय चुनावों में ये देख लिया हमने, लेकिन जो कानून बनाने वाली जो विधायिका है उसको बदलने को लेकर ये कितने तत्पर हैं और लोकसभा का जो आगे चुनाव आने वाला है 2024 का, उसमें ये किस प्रकार से अपने जनप्रतिनिधियों को चुनते हैं, यही देखना बाकी है। आप बने रहिए live bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।